लेकिन जब हम आज देखते हैं कि कोटा की बात की जाए या कोई दूसरे और सिटीज़ की बात की जाए कि वहाँ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने के लिए कई शहरों से लोग आते हैं और सब लोग यही तैयारी करते रहते हैं और सब उसमें जुटे रहते हैं, लेकिन फिर भी हम ऐसी घटनाएं देखते हैं कि बच्चे सुसाइड कर लेते हैं, तो ये क्या कारण रहता है?
बच्चों के कंधों पर जब माँ बाप अपने आकांक्षाओं, महत्वाकांक्षाओं का बोझ लाद देते हैं, जब बच्चे अप, बच्चों के मन में यह हम भार डाल देते हैं कि उनके जो सपने हैं, उनकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं, उनके जीवन से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तब ऐसी घटनाएं होती हैं।
हम्म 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 जी।
आज ज़रूरी है कि हम बच्चों को इस बात के लिए प्रेरित करें कि सिर्फ परीक्षा में सफल होना जीवन नहीं है।
हम्म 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 हम्म
हम देखते हैं आसपास बहुत सारी ऐसी घटनाएं होती हैं जिसमें इन परीक्षाओं को सफलता पार करने के बाद भी बहुत सारे हमारे बच्चे जो सिर्फ, मैं ये नहीं कह रहा कि कोटा में क्या आपने बात की, कोटा में आई I T को करने के पहले जो बच्चे तो करते ही हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आई I T के बाद भी करते हैं।
हम्म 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 जी।
बहुत सारे लोग होते हैं जो सिविल सर्विस में आने के बाद भी तनाव, आशंका और इस तरह के आत्महत्या जैसी घटनाओं को करते हैं।
हम्म हम्म जी जी जी।
तो बात सिर्फ सफलता और असफलता की नहीं है, बात हमारे दृष्टिकोण की है, बात हम किन चीज़ों को कितना महत्व दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
जीवन में सिर्फ एक अंधी दौड़ में शामिल हो जाना और उस अंधी दौड़ को ही जीवन का सब कुछ मान लेना, शायद ये इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है।
हम्म जी।
यानी कि हमारे जीवन में एक संतुलन होना चाहिए।
जी।
हमारे माँ बाप को बच्चों से बात करनी चाहिए, उनके साथ इतने सहज हों कि बच्चे हमसे अपनी बातों को शेयर करें, और कोई भी महत्वाकांक्षा इतनी बड़ी नहीं कि बच्चों पर हम थोपें और अपनी जो टूटे हुए सपने हैं माँ बाप के हम बच्चों के माध्यम से पूरा करने की कोशिश करें, जो कि होता है सामान्यतः।
हम्म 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 जी।
इसलिए बच्चे इस तरह से कई बार टूटने लगते हैं।
इस
तो दूसरा कहा जाता है कि अगर हम पैशन को प्रोफेशन में बदल दें, बहुत कम लोग होते हैं इतने सौभाग्यशाली कि पैशन को प्रोफेशन में बदल दे, तब की उनकी जो गुणवत्ता होती है, उनकी जो सफलता की संभावना होती है, कई गुना ज़्यादा हो जाती है।
हम्म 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 हम्म
ए, ए, एक बड़ा ही मशहूर था कि आइंस्टीन अक्सर कहा करते थे कि हम अक्सर अपने जो सोच सिस्टम है, हमारी जो पढ़ाई की जो पद्धति है, उसमें हम अक्सर मछली को पेड़ पर चढ़ा करके उसकी काबिलियत को नापने की कोशिश करते हैं।
हम्म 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 जी जी।
कई बार बच्चे का जब हम मूल्यांकन करते हैं तो इस बात पर आकलन हम बिल्कुल नहीं करते कि उसकी स्वाभाविक रुचि क्या है, बल्कि हम उससे पूछते ही नहीं कि उसकी रुचि क्या है।
हम्म हम्म जी।
हम उसके परिवेश से, उसके पड़ोस से, उसके साथ के बच्चों से, माँ बाप की अपनी भावनाओं से और उसमें जो ट्रेंड चल रहा होता है समाज का, उसके हिसाब से उनको थोप देते हैं कि बच्चा बेटा अब तुम यहाँ का हमने टिकट कटा दिया, तुम वहाँ पहुँच जाओ और कोचिंग में एडमिशन करा करके अपने सपनों को हम मूर्त रूप देखने की कोशिश करते हैं।
हम्म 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 हम्म
शायद इस तरह से हमारे बच्चे टूटते हैं। और उसमें बड़ा आवश्यक है कि हमारे जो युवा हैं उस दबाव से जो गुजरते हैं, जो तनाव से गुजरते हैं, वो दुनिया में कहीं और नहीं है उस तरह की स्थिति।
जी जी।
ऐसे में आवश्यक है कि उसको हम चैनलाइज करें, युवाओं की जो क्षमता है उनको हम जिस तरह की रुचि है उसको उनको प्रशिक्षित करें, युवाओं को खासतौर पर उनकी संभावनाओं को टटोलें, उनके मनोभावों को पढ़ें और उसके हिसाब से उनके हम प्रतिभाओं को विकसित करें।
हम्म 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 हम्म।